लोकसभा चुनाव संपन्न होते ही राजस्थान सरकार ने किसानों को बड़ा तोहफा देते हुए सम्मान निधि की राशि को बढ़ाने का ऐलान कर दिया है। मुख्यमंत्री कार्यालय की ओर से शनिवार को एक्स पर एक पोस्ट जारी करते हुए इस खुशी का साझा किया गया। इस पोस्ट में लिखा है, किसानों को संबल, मुख्यमंत्री भजन लाल शर्मा जनता से किए वादों को पूरा करने के लिए मिशन मोड में कार्य कर रही है। ऐसे ही किसानों को संबल देने के लिए राज्य में सम्मान निधि की राशि दो हजार रुपए बढ़ाकर आठ हजार रुपए कर दी गई है। अब आपको बता दें कि भारतीय जनता पार्टी ने 2023 में हुए राजस्थान विधानसभा चुनाव के वक्त ये राशि बढ़ाने का ऐलान किया था। पार्टी ने अपने संकल्प पत्र में किसानों को खुशहाल बनाने का वादा करते हुए इस ऐलान को प्रमुखता से जगह दी थी। लेकिन जल्द ही लोकसभा चुनाव 2024 के चलते देश भर में आचार संहिता लग गई, जिसके चलते ये वायदा पूरा होने में देरी हुई। 4 जून को रिजल्ट जारी होने के बाद आचार संहिता हटते ही सीएम भजन लाल शर्मा ने अपने वादे को पूरा कर दिया। अब ऐसी उम्मीद की जा रही है कि किसानों की जमीन नीलाम ना हो, इसके लिए नोटिफिकेशन जारी करने वाला चुनावी वादा भी भजन लाल सरकार जल्द ही पूरा कर देगी। बताते चले कि पीएम किसान सम्मान निधि योजना को केंद्र सरकार ने 24 फरवरी 2019 किसानों के वित्तीय जरूरतों को पूरा करने के लिए शुरू किया था। इसके तहत केंद्र सरकार किसानों के बैंक खाते में दो दो हजार रुपए करके साल भर में छह हजार रुपए जमा कराती है, मगर अब राजस्थान के लाभार्थी को साल भर में कुल आठ हजार रुपए मिलेंगे। राज्य के निवासी किसानों को दो हजार रुपए हर साल राज्य सरकार की ओर से उनके बैंक खाते में जमा कराए जाएंगे।